Hello guys, कैसे हो आप सभी। गाइस, जैसे कि आप सभी अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो, इस टाइम मेरे पास रेडमी का नोट 11 डिवाइस है, जिसके अंदर मैं superior OS की custom rom को यूज़ कर रहा हूं, जो कि Android 13 पे बेस्ड है। इस custom rom को गाइस यूज़ करते आज मुझे लगभग दो हफ्ते से ज़्यादा टाइम हो चुका है। इसके अंदर मैंने जैसे कि आप सभी देख सकते हो सिम भी लगा रखी है, क्योंकि ये मेरा रेगुलर डिवाइस है। इसी के साथ साथ मैंने इस डिवाइस को रूट भी कर रखा है, जैसे कि आप सभी अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो। तो गाइस आज की इस वीडियो में मैं आपको रिव्यू देके बताने वाला हूँ कि क्या आपको अपने रेडमी के नोट 11 डिवाइस में superior OS की Android 13 पे बेस्ड इस custom rom को इंस्टॉल करना चाहिए या फिर नहीं। तो गाइस चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं हमारी आज की इस वीडियो को। लेकिन अगर आपके पास रेडमी का नोट 11 डिवाइस है और अगर आपको रूट custom rom के अंदर इंटरेस्ट है तो आप हमारी इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो गाइस superior OS की custom rom कैसी है ये जानने के लिए हम सबसे पहले इसकी सेटिंग्स में चलते हैं, जहां पर सबसे ऊपर ही ऊपर आपको नेटवर्क एंड कनेक्शन का ऑप्शन देखने को मिलता है, जिसके अंदर नेटवर्क वर्किंग है, सिम वर्किंग है, हॉटस्पॉट वर्किंग है, ब्लूटूथ वर्किंग है, वाईफाई वर्किंग है, यानी कि आपको कनेक्शन से रिलेटेड कोई भी एरो वगैरह देखने के लिए नहीं मिलेगा। इसके बाद गाइस आपको बैटरी का ऑप्शन देखने को मिलता है, जिसके अंदर आप मेरी बैटरी यूसेज देख सकते हो। गाइस मैं आपको बता दूं कि अगर आप एक नॉर्मल यूजर हो तो आपकी जो बैटरी है आपका डेढ़ से दो दिन आराम से निकाल देगी, लेकिन अगर आप मेरी तरह एक हैवी यूजर हो तो आपका एक दिन पूरा ये निकाल देगी, जिसमें सात से आठ घंटे आ जाएंगे। इसके बाद गाइस आपको सुपीरियर लैब का ऑप्शन देखने को मिलता है, जिसके अंदर सबसे पहले आपको स्टेटस बार का ऑप्शन देखने को मिलता है। इसमें जाके जो आपका स्टेटस बार है आप इसको कस्टमाइज कर सकते हो कि आपको बैटरी परसेंटेज चाहिए नहीं चाहिए, जो आपका जो बैटरी वाला लोगो है आपको किस प्रकार का चाहिए, आपको यहाँ पे वॉलेट चाहिए या फिर फोर जी चाहिए। जैसे कि आप सभी देख सकते हो मैं इसको भी इनेबल यहाँ से कर सकता हूँ, मुझे बस एक बार अपना डिवाइस रिबूट करना होगा। तो गाइस सबसे ऊपर आपको स्टेटस बार को एडिट करने का ऑप्शन देखने के लिए मिलते हैं। उसके बाद आपको क्विक सेटिंग्स का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है, यानी कि जो आपका ये क्विक सेटिंग है इसका जो ये स्लाइडर बार है ब्राइटनेस वाला आपको ऊपर चाहिए नीचे चाहिए, आपको जो ये डाटा यूसेज वाला है ये चाहिए या फिर नहीं चाहिए, आपको यहाँ पर पावर मेन्यू का ऑप्शन चाहिए या फिर नहीं चाहिए, ऐसे कुछ ऑप्शंस आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलते हैं, जैसे कि आप सभी अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो, आप इनको यहाँ से एडिट कर सकते हो। इसके बाद गाइस आपको बटन्स के ऑप्शन देखने को मिलते हैं, जिसमें देखिए जो आपका वॉल्यूम बटन है इसको प्रेस करने पे आपका कैमरा ओपन हो जाए, पावर बटन से आपका जो पावर मेन्यू आ जाए, ऐसे कुछ ऑप्शंस आपको देखने के लिए मिलते हैं। इसके बाद गाइस आपको नेविगेशन बार का ऑप्शन देखने को मिलता है, जिसमें आप चाहो तो फुल स्क्रीन जो गेस्चर है वो ऑन कर सकते हो। इसके बाद गाइस आपको गेस्चर्स के ऑप्शन देखने के लिए मिलते हैं, इसके अंदर आपको गेस्चर्स के ऑप्शन देखने के लिए मिलते हैं, जैसे कि थ्री फिंगर से स्क्रीनशॉट, अगर आपकी लॉक स्क्रीन ऑन है तो डबल टैप पे उसको ऑफ करना, ऐसे कुछ ऑप्शंस यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलते हैं जो कि आप ट्राई कर सकते हो। इसके बाद गाइस अगर हम आगे चले तो हमें लॉक स्क्रीन का ऑप्शन देखने को मिलता है। इसके अंदर अगर आपको नोटिफिकेशन पे एज लाइटिंग चाहिए तो उसका ऑप्शन देखने को मिलता है। फिंगरप्रिंट फास्ट करने का ऑप्शन देखने को मिलता है, जैसे कि आप सभी अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो। जब आप अपने डिवाइस को चार्ज लगाते हो तो चार्ज लगाने के बाद जो आपको फुल इन्फॉर्मेशन देखने को मिलती है कि आपकी कितनी स्पीड की चार्जिंग है, कितने वाट की है। अगर आपको वो भी इन्फॉर्मेशन वगैरह चाहिए तो आपको उसका ऑप्शन भी यहाँ पर देखने के लिए मिलता है, जैसे कि आप सभी अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो। इसके बाद गाइस हमें पावर मेन्यू का ऑप्शन देखने को मिलता है, जिसके अंदर जाके मैं एडवांस पावर मेन्यू को इनेबल कर सकता हूँ। यानी कि देखिए जैसे मैं रीस्टार्ट पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर मुझे फुल ऑप्शन देखने को मिलता है कि मुझे अपने डिवाइस को सिस्टम में रीस्टार्ट करना है, रिकवरी में करना है, बूट लोडर में करना है या फिर सिस्टम यूआई यानी कि सिस्टम के अंदर करना है। इसके बाद गाइस हमें थीमिंग का ऑप्शन देखने को मिलता है। इसके अंदर जाके हमारे डिवाइस के अंदर जितने भी फॉन्ट हैं हम इसको चेंज कर सकते हैं, जैसे कि आप सभी देख सकते हो इतने सारे डिफॉल्ट फॉन्ट हमें देखने के लिए मिलते हैं। इसके बाद गाइस हमारे जो टोंगल है इनके जो आइकॉन है हम चाहे तो उनको भी चेंज कर सकते हैं। ये देखिए हमें इसका भी ऑप्शन देखने को मिलता है। अगर हमें सिग्नल और वाईफाई के आइकॉन को अकेले चेंज करना है तो उसका भी ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिलता है। इसके इसके बाद गाइस हमारे जो आइकॉन्स है उनकी शेप हमें कैसी चाहिए उसे चेंज करने के भी ऑप्शन हमें यहाँ पे देखने को मिलता है, जैसे कि आप सभी अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो ये सक्सेसफुली वर्किंग है। इसके बाद गाइस हमें जो नेव बार है उसका स्टाइल भी चेंज करने के लिए मिलता है, लेकिन मैं फुल स्क्रीन गेस्चर यूज़ करता हूँ इसलिए मेरे लिए कोई वर्क का नहीं है। इसके बाद गाइस अगर हम आगे बढ़ें तो इसके बाद हमें स्टोरेज का ऑप्शन देखने को मिलता है और जैसे कि आप सभी देख सकते हो जो Android 13 है वो आपकी बीस जी बी स्टोरेज लेता है। आप सभी एक बार अपनी स्क्रीन पे इसको देख लीजिए। इसके बाद गाइस हमें डिस्प्ले का ऑप्शन देखने को मिलता है, जिसमें dark mode, night mode successfully working है। इसके बाद गाइस हमें सिक्योरिटी का ऑप्शन देखने को मिलता है, जिसमें देखिए आप ये जो फिंगरप्रिंट अनलॉक है बहुत ज़्यादा फास्ट एकदम वर्किंग है। जो फेस अनलॉक है वो भी सक्सेसफुली वर्किंग, आपको कोई भी प्रॉब्लम वगैरह देखने के लिए नहीं मिलेगी। इसी के साथ साथ गाइस मैंने जैसे कि आप सभी को बताया कि जो superior OS की custom rom है वो आपको Android 13 की देखने के लिए मिलती है, जिसके अंदर नवंबर का सिक्योरिटी पैच है। आपको जनवरी का सिक्योरिटी पैच भी जल्दी मिलने वाली है, तो अगर वो आ चुकी होगी तो उसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इसी के साथ साथ गाइस इस custom rom के अंदर आपको गूगल कैमरा देखने के लिए मिलता है, जो कि सक्सेसफुली वर्किंग, आप जैसे कि देख सकते हो पिक्चर वगैरह आराम से क्लिक हो जाती है। आपको जो क्लियरिटी है वो भी काफ़ी कमाल की देखने को मिलती है, आप सभी अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो। इसी के साथ साथ वीडियो मोड भी सक्सेसफुली वर्किंग, आपको कोई भी एरो वगैरह देखने के लिए नहीं मिलेगा। गाइस कॉल वगैरह एकदम सक्सेसफुली वर्किंग है, जैसे कि आप सभी अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो। मुझे कहीं पर भी लैग वगैरह बिल्कुल भी देखने के लिए नहीं मिल रहा। ये देखिए जैसे कि आप सभी अपनी स्क्रीन पे आराम से देख पा रहे होंगे। तो गाइस अब मैं आपको बता दूं कि अगर आपको अपने रेडमी के नोट 11 डिवाइस में superior OS की custom rom को इंस्टॉल करना है तो इस custom rom का डाउनलोड लिंक आपको हमारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखने के लिए मिल जाएगा। आपको T W R P recovery को यूज़ करके इस custom rom को अपने डिवाइस में इंस्टॉल कर लेना है। अगर आपको नहीं आता कि कैसे इंस्टॉल करना है, अगर आपको मेरी तरफ से वीडियो चाहिए तो आप मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताएं, मैं वीडियो बनाने की कोशिश जरूर करूंगा। बाकी गाइस अगर आपको ऐसी वीडियोस अच्छी लगती है तो हमारे इस वीडियो को लाइक जरूर कर दे और चैनल को सब्सक्राइब कर दे। मैं आपके लिए ऐसी वीडियोस लाता रहूँगा। तो गाइस चलिए अब मिलते हैं हमारे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टाटा बाय बाय।